ओम नमर्शिवाय दोस्तों, आज मैं अप लोगों के साथ ओम कालेश्वर जोतिल लिंग के दर्शन का संपूर व्लॉग शेयर करने वाली हूँ, जिसमें हम उजयन से ओम कालेश्वर मंदिर तकी आतरा की सारी डीटेल शेयर करेंगे, इस वीडियो में हम ये भी जानेंगे कि कितना खर्च आता है अगर हम उजयन से जोतिल लिंग, ओम कालेश्वर जोतिल लिंग के दर्शन के लिए जाते हैं, कितना हमें किराया लगता है, लोकल बस, गाड़ी, और फिर ट्रेन से, और अगर आप प्राइविट कार या फिर वैन बुक करते हो, तो आपको कितने पैस कौन सा जगह पे जाकर के बहुत ही सस्ते प्राइज में रूम और भोजन की विवस्था मिल जाएगी, यह सारी चीज़े हम इस वीडियो में जानेंगे, साथ ही साथ मैं आपको यह भी बताऊंगी, कि अगर आप उजयन से उंकालेश्वर जाने के लिए, टाइम का अवधी पूछना चाहते हैं कि आपको कितना समय लगेगा इस दर्शन के लिए, तो वो भी मैं आपको बताने वाले हुँ इस वीडियो में, कि आप एक दिन में उंकालेश्वर से दर्शन करके फिर उजयन लौटने के लिए आपको कितना टाइम लगेगा, और उंकालेश्वर में आपको दर्शन करने के लिए पूरा टाइम कितना लगता है, सारी चीज़े हम लोग इस वीडियो में जानेंगे, तो इस्ते पहले मैंने महाकालेश्वर की संपोड़े दर्शन का व्लॉग शेयर क्या था, जिसमें हमने व्याइपी दर्शन, ड्रेस, कोड और सारी चीज़ मारती की सारी डीटेल वाली वीडियो जो है चानल पे मैंने कलका अप्लोड किया है, तो उसे भी मैं उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आई बेटन पे दे दूंगी, तो आप वहां से चेक कर लीज़ेगा, उसमें मैंने भस मारती की सारी डीटेल में जानकारी दिया है, कि इस टाइम किस प्रकार से दर्शन हो रहा है, कितने रुपे में आपको दर्शन करने को टिकट मिल रहा है, और साथ ही साथ कैसे बुकिंग करनी है भस मारती की, और आपको फ्रंट सीट पे बैट करके दर्शन करने के लिए क्या करना पड़ रहा है ड्रेस कोड सारी चीज़े हमने बताई है और यह जो व्लॉग है यह उंकालेश्वर का है तो हम अपनी उंकालेश्वर की यात्रा शुरू करते हैं महाकालेश्वर का धर्शन हम लोगों ने कर लिया और दूसरे दिन सुबह में हम लोगों ने भस मारती अटेंड की सुबह की और सुबह की भस मारती साड़े चे या साथ बज़े तक हम लोग अपने होटेल रूम में आ गए थें तो इस वज़े से हमारी जो उस दिन का पूरा समय था उसको हम लोगों ने सिद्डियूल किया कि हम उंकालेश्वर जाएंगे जो कि हमारा पहले से ही प्लान था शेरिंग बस से जादा हमें अच्छा लगा कि हम लोग अपना खुद का ही गाड़ी बुक कर लेते हैं क्योंकि उसी दिन साम को हमारी उज्जैन से मैहर जे जाने की ट्रेन थी तो हमें वस टाइमिंग मिली थी रात के 9 बज़े तक तो हम लोगों ने डिसाइड गया कि हम लोग अपना खुद का गाड़ी बुक करेंगे और उससे हम लोग जाएंगे हम लोग थे 4 पर्शन जिसके इसाब से हमने बढ़ी बाली गाड़ी बुक की और हमें जो कॉस्ट पड़ा था वो 3500 से 3600 के बीच में कॉस्ट पड़ा था जिसमें हमें उंका लेश्वर दर्शन कराने के बाद यानि कि संपूर दर्शन कराने के बाद वो गाड़ी जो थी हमें ला करके हमारे होटेल रूम छोड़ दी उजयन से आठ बजे हम लोगों ने अपनी यात्रा स्टार्ट की और ओम का लेश्वर पहुंचने में हम लोगों को धाई से तीन घंटे लगे थे अब हम जान लेते हैं कि अगर आप बस से जाते हो तो बस के लिए आपको किन जगह पे बस मिलेगी उजयन में उजयन में जब आप बस से जाते हो तो आपको साथ बजे सुबह से ही बस मिलनी स्टार्ट हो जाती है अगर आप साथ बजे की बस लेते हैं तो आप आराम से चार से साड़े चार घंटे में ओम का लेश्वर पहुंच जाएंगे और बस जो है सीधे आपको ओंकालेश्वर नहीं पहुंचाएगी ओंकालेश्वर बस स्टेंड पहुंचाएगी ओंकालेश्वर बस स्टेंड से ओंकालेश्वर की दूरी जो है वो है डेड़ किलोमेटर और इसके लिए आपको अगर आप लेते हो तो पर परसंद 10 से 20 रुप मंदिर पहुचा दी थी हमें तो मामलेश्वर जोती लिंग पहुचने के बाद हम लोगों ने बहुत ही अच्छे तरीके से दर्शन किया तो स्री मामलेश्वर जोती लिंग पहुचने के बाद हम लोग लाइन में लग चुके थे अब लाइन आपको देखके लग रही होगी बहुत लंबी होगी तो ऐसा कुछ नहीं था लाइन बहुत ही जादे छोटी थी यानि कि आपको एक मिनट का भी समय नहीं लगता है और आप मंदिर के परिशर में एकदम आराम से पहुंच जाते हैं और यहाँ पर हम लोग यात्रा आरंब करते हैं मामलेश और जोतिल लिंग की और हम अंदर में वीडियो सूट इसले नहीं किये क्योंकि कैमरा अलाउ नहीं था तो हमने भी फोन से वीडियो सूट नहीं किया है बट मंदिर परिशर का हमने वीडियो सूट कर लिया है अब यहा जोतिलिंग का दर्शन संपोन माना जाएगा तो हमने मामलेश्वर जोतिलिंग में दर्शन किया तो अभी आपको थोड़ी देर आगे में आपको देखने को मिलेगा वहाँ पर प्रणाम कर रहे हैं लोग वहीं पर आपको जोतिलिंग का दर्शन करने को मिल जाता है अगर उनकी प्राइस 220 रूपय है पर परसन और अगर आप एसी बस लेते हैं तो आपको 400 से 500 सम्थिंग चार्जिस पे करने पड़ेंगे 500 के एराउंड ही आपकी प्राइस होगी पर परसन के लिए तो उजयन से ओमकालेश्वर की दूरी जो है प्राइने रखता है अगर आप जादे लोग हैं और अगर आप एसी बस लेने वाले हैं पर परसन के हिसाब से बस से जाने क्या सोच रहे हैं और चार पांच लोग हैं तो हम तो आपको प्रेफर करेंगे कि आप अपनी प्राइवेट गाड़ी ही बुक कर लीजे जो गाड़ि दस मिनिट का रास्ता चल करके टैक हिया और हम नर्मदा नदी के तट पर पहुंची गए और यहां पर आने के बाद आपको मिल जाती है बहुत ही अच्छी अच्छी नाव और बोर्ड्स और यहां से आपको नदी पार करके ही जाना होता है ओम कालेश्वर जोतिलिंग के द लिए हैं तो आपको जानकारी तो होई गई होगी हमने बता ही दिया है कि उंकालेश्वर जोतिलिंग के पास भी मतलब नर्मदा नदी के तट के कुछ दूरी पर भी गाड़ी आ जाती है लेकिन अगर गुमरा होते हैं तो वहां से आपको गाड़ी वाले भाईया यही बोल जाते हैं आपको बोट और नौ की जरूरत नहीं पड़ती है तो इस बात का खाशा क्याल रखेगा अगर आप लोकल बस से गए हैं तो आपको फिर वहां से गाड़ी लेकर के आनी पड़ी की नर्मदा नदी के तट पर लेकिन जो मिलती नहीं है तो आप मामलेश्वर जोति जोतिल लिंग अगर आप उपर की सता से देखते हैं यानि की पुल पर से देखते हैं और या फिर उससे और उचाई से अगर देखने की खोसिस करते हैं तो आपको ये प्रतीत होगा कि आपको ओम की आकरिती मिल जाती है तो पूरा त्वीप जो है वो ओम की आकरिती पे ही बसा हुआ है, ओम आकरिती के वज़े से ओम का लेशवर का नाम ओम का लेशवर पड़ा, 12 जोतिलिंगों पर चॉत्था अस्थान ओम कालेशवर जोतिलिंग करेंगे, तो मिलाके आपकी एक जोतिलिंग की यात्रा संपूर्ण मानी जाएगी, नर्मदा नदी के तड़ से ओमका लेश्वर जाने के लिए आपको 5 मिनिट का टाइम लगता है बट इतनी दूरी के लिए आपको जो पैसे पे करने होते हैं वो होते हैं 20 रुपे पर परशन अगर आप सेरिंग बोट लेते हैं तो आपको 20 रुपे पर परशन देना पड़ता है और अगर आप चाहें तो परशनली बोग भी कर सकते हैं हमने शेरिंग बोट लिया तो हमें 20 रुपे पर परशन लगे जिसमें हमें ओंका लेश्वर जोतिलेन पहुंचा करके और वहीं पर हमारी बोट रुखी रहती है और फिर जब हम दर्शन करके आते हैं तो वो लोग वहां पर बहुत ही जादे गुमराह करेंगे 50 रुपे 60 रुपे 80 रुपे तक चार्ज करने की बात करेंगे शेरिंग बोट पर बट आपको उनकी बातों में नहीं आना है आपको मोलभाव करना है और आपको 20 रुपीज में आराम से पहुंचने को मिल जाएगा तो इ इतनी जानकारी हम दे ही रहे हैं तो आपके से मैं रिक्वेस्ट भी करूंगे कि प्लीज चानल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर लीजिए महाकाल कोरीडोर का भी दर्शन हम आपको नेक्स्ट व्लॉग में करवाएंगे तो आपको नोटिफिकेशन बैल आन कर ल करने और फिर हम मंदिर के हॉल में आ गए थे मंदिर परिशर जो की काफी उचाई पर है अगर आप महाकालेशवर आए तो आपको ओंकालेशवर जोतिलिंग का भी दर्शन जरूर करना चाहिए यह मैं आपको जरूर से जरूर बोलूंगी इससे आपका क्या होगा कि दो जो लेंगे दर्शन भी कर लेंगे अब यहां पर भी वियाई पे टिकेट लेने की जरूरत पड़ जाती है क्योंकि यहां पर बहुत ही लंबी लाइन लगती है और उस लाइन से अगर आप दर्शन करने का सोच रहें फिर तो आपको इतना ज्यादा टाइम लगेगा कि फिर आप परिशान ही होने वाले हो क्योंकि 2-5 घंटे आपको लग जाएंगे उस लाइन में इतनी भीड होती है तो अगर आपका रेफरेंस है तो भी आप वियाई पी दर्शन कर सकते हो और अगर आप रेफरेंस नहीं लिये हैं तो आपको वहां पे पंडा लोगों के द्वारा एक जिए जाती है जो कि 200-300 होती है वह आप बात करेंगे तो आपको अच्छे से मिल जाएगा बढ़ 200-500 रुपा लगते परपर्शन और आप वह पे करके वियाईपी लाइन में लग सकते हैं वियाईपी लाइन में भी लगने के बाद आपको 10 से 15 मिनिट लगता है मंदिर पर इशर में पहुंचने पे और डिपेंड करता है भीड तो इस बात के भी ख्याल रखना है अगर आप यह सोच रहें कि व में उंकालेश्वर जोते लिंग जो है मंदिर जो अंदर की है वह बहुत ही छोटी है और सरकरा है तो इस वज़े से आपको अगर यह सोच रहें कि वियाईपी दरसन में आपको महादेव को प्रशाद फूल या फिर जल हाथ से चढ़ाने को मिल जाएगा तो ऐसा कुछ नह के में पैक कर दिया गया है महादें को जिसे आप बस देख सकते हैं ट dalej कर सकते हैं झुנा मना है है और चूप तो वहाँ पर फूल तो नहीं चड़ा सकते हैं तो झाल करने को मिल जाता है और दर्शन भी आपको फटाफट करना होता है हम लोगों ने दर्शन बहुत ही अच्छे से कर लिया था जेनरल लाइन से अगर आप जाने का डिसीजन लेते हैं तो फिर आपको फटा-फट निकल नौते हैं बस एक जलक देखने को मिलती है और लाइन में चलते हुए भी आपको बाहर निकाल दिया सता है बट अगर आप किसी पंडित जी के साथ गए हैं या फिर अपने रिफरेंस पे पंडित जी के साथ गए हैं तो आपको आधे मिनट का समय मिलता है या फिर एक मिनट का भी समय मिल सकता है जहां पर आप आराम से दर्शन कर सकते हैं और आपको जल भी लाकर के वह पंडित जी लोटे में दे देंगे तो आप एक पात क्योंकि हम जब वहां पर पहुंसते हैं तो इतनी अफ्रात अफ्री हो जाती है कि हमें चीजे भूल जाते हैं तो इस वज़े से आप कर लिजेगा अब यह तो रही नर्मदा नदी से सीधे उंकालेश्वर दर्शन करके फिर नर्मदा नदी पर आने की बात यहां पर एक और ऑप्शन मिलता है जिसमें आपको बोट राइडिंग जरूर करनी चाहिए अगर आप एक्साइटेड हैं पूरा नर्मदा नदी के दैम मिल जाता है जहां पर दो नदी अलग अलग होती है जिसमें नर्मदा और कावेरी नदी जो है उसी डैम से अलग अलग हो जाती है तो यह दोनों नदियों का संगम वहां पर अलग हो करके देखने को मिल जाता है अब इसके आगे जब आप जाते हैं तो वोट आपको प परिक्रमा मार्ग जो है यह आपको खुद से ही तै करना होता है परिक्रमा मार्ग से जब आप दर्शन करने के लिए परिक्रमा स्टार्ट करते हैं तो रास्ते में आपको दो चार मंदिर भी मिल जाते हैं जो कि 7 से 8 किलो मिटर की रास्ता होता है यह परिक्रमा मार्ग का और ये दो घंटे का रास्ता होता है देर से दो घंटे आपको लग जाते हैं ये आपको केदारिश्वर मंदिर होते हुए ये रास्ता जाता है तो आपको सबसे पहले केदारिश्वर मंदिर के दर्शन करने को मिलते हैं इस मार्ग में उसके बाद रिड मुक्तेश्वर मंदिर के दर्शन करने को मिलते हैं, गौरी सुमनाद मंदिर के पास है, और पांडो कालिन मंदिर है ये, भहुत सारे पौराडिक मंदिर मिलेंगे इस रास्ते में जब आप दर्शन करने के लिए, ये मार्ग, यानि की परिक्रमा मार्ग boat riding चूज करते हैं तो, और आप ये सारे मंदि के दर्शन कर लेंगे जो कि बहुत ही अच्छे होते हैं अद्भूत होते हैं बट इसमें आपको समय लगता है देर से दो घंटे तो इतना टाइम अगर आपके पास रहे तो आप बोट राइडिंग जरूर लिजेगा क्योंकि बोट राइडिंग का अलग ही इंजॉयमेंट है परिक्रमा मार्ग की यात्रा जो है सिद्धनात मंदिर में जाके पूर्ण हो जाती है और वहां से आपको 10-15 मिनट लगता है जिसमें आपको एक ब्रिज मिल जाती है और उसे आप 10-15 मिनट दूरी ताय करेंगे उसके बाद आप ओमकालेश्वर के घाट पे पहुंच जाए तो अगर आपके पास समय है और आप ओमकालेश्वर में रूकने वाले है नाइट इस्टे करने वाले है तो आपको यह आरति भी ज़रूर अटेंड़ करने चाहिए यह अपने आप में एक बहुती दिव्या आर्ति होती है तो आप यह भी अटेंड ज़रूर कर लीजेगा और यही संस्थान का नाम है जहां पर आप बहुत जाएंगे बहुत ही आराम से किसी भी आटो को बोलेंगे तो वो आपको वहां पर पहुंचा देंगे यहां पर आपको 350 रुपए से 950 रुपए तक के AC और non AC rooms मिल जाते हैं जिसमें आपको आप प्रशाद भी ले शक्ते हैं प्रशादाले मिल जाता है इसी संस्थान के अंधर में है जिसमें 10 से 20 रुपए का प्रशाद मिल जाता है अगर मैं खाने की प्राइस की बात करूँ तो खाना आपको 40 से 50 रुपए पर प्लेट मिल जाता है तो खाना भी काफी affordable और अच्छा मिल जाता है और यह संस्थान आपको बहुत ही कम प्राइज में रूम्स अवैलिबल करा देता है यहाँ पर आप चाहें तो डॉर्मेटरी रूम्स भी ले सकते हैं जो कि पर परसन बेड के इसाब से अगर इसके सिंगल परसन बेड की प्राइज अगर बताऊं तो 40-60 रुपए आपको पे करने होते हैं क्योंकि हम लोग नाइट इस्टे नहीं करने वाले तो हम लोगों ने अपनी गारी से रिटर्निंग की तो रास्ते में हमें कुछ टाइम बाद एक अच्छा सा रेस्टरेंट मिल गया जिसमें हम लोगोंने खाना वाना खाया और अच्छा खाना था टेस्टी था भूक लगा तो हमें उंकालिश्वर के दर्शन की यात्रा काफी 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 अच्छी लगी यहां पर हम लोग उन्हें खाना ओर कर दिया था और हम लोग वेट कर रहे थे कि हमारा खाना फटा फटा आ जाए तो वेट तो हो नहीं रहा था क्योंकि भूख बहुत जोर की लगी थे हम फिर से मेंशन कर देती हूं इससे पहले मैंने महाकालेश्वर के संपोण दर्शन का व्लॉग शेयर किया है जिसमें हमने महाकालेश्वर दर्शन में ड्रेस कोड आपको दर्शन करने में महादेव के उपर जल चड़ाने फूल चड़ाने का मौका कैसे मिल सकता है कैसे टिक भी टिकेट लेने के जरूरत पड़ती है और टिकेट बुकिंग करनी पड़ती है तभी आप महादेव के उपर जल और फूल चड़ा सकते हैं वरना आप बस दूर से दर्शन करके और मंदिर से बाहर आ जाएंगे तो ये डीटेल हमने उस वीडियो में बता दिया और साथी सा है जो कि वहां का एक लोग प्रियद्रिश्य है उसका भी व्लॉग हम इस व्लॉग के जस्ट बात सेर करेंगे तो इसके लिए आप चानल को सब्सक्राइब कर लीजिए वीडियो को लाइक कर लीजिए और नोटिफिकेशन मेल को तो जरूर अन कर लीजेगा ताकि जब भी एंगे वीडियो आए जैसे ही आए महां कालेश्वार के कॉरिडर की वह आपको फटाफट देखने को मिल जाय है नहीं से वीडियो में में ओमकालेश्वार दर्शन की सारी जनकारी देने की कोसिस किया है कुछ भी छोडा नहीं है बट फिर हगर कोई जानकारी छूट गई और comment करके जरूर पूछ लिजेगा कोई भी doubt हो कुछ भी आपको जानना हो कोई भी query हो तो comment कर लिजेगा दर्शन related महाकालेश और उज्जैन से related जो भी query हो ठीक है बेजी ज़े comment करिएगा मैं definitely reply कर दूँगी थोड़ा time अगर लग जाता है यानि कि आधी गंटे बाद अगर म तो उसके लिए मैं पहले से हमाप रारती हूँ हमारी courses रहती है कि हम आपके comments का तुरंत reply करें और तो comment box में comment करिएगा और ये vlog आपको कैसे लगा ये बताईएगा चानल को subscribe कर लिजे वीडियो को like कर लिजे तो हम लोग return हो करके रात के 8 बजे उज्जैन अपने hotel पे पहु लोग भी बहुत ही जादे अच्छा रहने माला है तो उसे भी जरूर देखिएगा क्योंकि हम लोग जब मध्यपरदेश में आये थे तो हम लोगों ने ऐसा सोच लिया था कि हम मैहर जी के भी दर्शन कर ही लेंगे क्योंकि हमें मातरानी के भी दर्शन करने थे तो इस वज आएगा तो तो यहां से हम लोगों को फिर जाने में भी उतना ही टाइम लगा था जितना हमें ओंकालेश्वर आने में लगा था उससे 20 मिनट कम लगा क्योंकि हमारे रिटर्निंग थी तो इस वज़े से थुड़ा रास्ता खाली भी हो गया था और अगर आप बस से गये है तो आपको एक बात का ध्यान रखना पड़ेगा कि बस की टाइमिंग जो है उसको काफी ध्यान देना पड़ेगा गर आप उज़ेन रिटर्न जाते हो उसी बस से तो तो इस बात का अपने दिमाग में टाइमिंग सेट कर लीजेगा और उसके हिसाब से आपको दर्शन करना होगा ताकि आपको बस फिर मिल जाए उजयन रिटर्न जाने के लिए तो इस बात का भी ध्यान दीजेगा और वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद आप शबी को दिल से और वीडियो को लाइक कर लिजेगा और अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ सेर जरूर होगेगा ओम नमस्ष्वाय चलिए मिलते नेक्स्ट वीडियो में